Hello and welcome back to Car Delight. तो दोस्तों ये है मारुति सुजुकी Wagonr, जो कि है इंडिया की one of the most trusted and top selling hatchback. More than 20 lakh unit यानी कि 20 लाख यूनिट से भी ज़्यादा अभी तक इसके सेल हो चुके हैं और इसकी मंथली इंडिया में सेल है 12,000 से लेके 15,000 यूनिट। और अभी आप देख रहे हैं Wagonr का vxi model. तो चलिए करते हैं इस मॉडल का complete detail review on road price के साथ। सब्सक्राइब कीजिए टीम Car Delight चैनल को एंड ये बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि latest car reviews and comparisons आप सबसे पहले देख सके। साथ में इस वीडियो को लाइक करना ना भूले। ऑल्सो हमारे Facebook पेज को लाइक करें, साथ में Instagram पे फॉलो करें एंड Facebook का ग्रुप ज्वाइन करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, दोस्तों Wagonr ऑफर करी जाती है पेट्रोल engine ऑप्शन के साथ। मैनुअल गियर बॉक्स और ऑटोमेटिक गियर बॉक्स दोनों ही अवेलेबल है। साथ में आपको CNG का ऑप्शन भी मिलता है। ऑल्सो Wagonr अवेलेबल है LXI, vxi and vxi plus variant में। अगर आप लेते हैं ऑप्शनल मॉडल किसी भी वेरिएंट का तो वहाँ पे डुअल फ्रंट एयरबैग और ABS add हो जाता है। एंड ये है vxi model की फ्रंट लुक। यहाँ पर दोस्तों आपको मिलेंगे फ्रंट में standard halogen headlamps, blue tinted elements भी दिए गए हैं हेडलैम्प यूनिट के अंदर। और ये है फ्रंट ग्रिल के लुक, क्रोम स्ट्रिप दी गई है जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लुक दे रही है। और दोस्तों vxi model में आपको फॉग लैम्प भी मिल जाते हैं। और ये है lower grille all black colour की। सो गाइस Wagonr लॉन्च हुई थी 1999 में और अभी आप देख रहे हैं इसकी सेकंड जनरेशन जो कि 2010 में लॉन्च करी गई थी। इसे चार बारी अपडेट भी करा जा चुका है इंडिया में, जो है 2003, 2006, 2010 और 2013 में इसका आया था अपडेट। ऑल्दो Wagonr की अभी चल रही है सिक्स जनरेशन इंटरनेशनल मार्केट में, जो कि अभी रिसेंटली 2017 में ही लॉन्च करी गई है। और दोस्तों इस मॉडल में आपको मिलते हैं 14 इंच के स्टील व्हील, व्हील कवर्स के साथ, 155/65 R14। ये है tyre size. Body colour ORVM available है, साथ में आपको बॉडी कलर ही मिलते हैं डोर हैंडल्स। और ये है ब्लैक कलर की वेस्टलाइन मोल्डिंग जो कि अट्रैक्टिव लुक देने के साथ साथ गाड़ी की डोर को भी प्रोटेक्शन देती है। और दोस्तों ये है vxi variant की साइड प्रोफाइल। फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स अवेलेबल है, रियर में ऑफर करी जा रही है ड्रम ब्रेक्स। सस्पेंशन सेटअप की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है फ्रंट में मैकफियर्सन स्ट्रट और रियर में मिलेगा आइसोलेटेड ट्रेलिंग लिंक। और ये है रूफ एंटेना, कुछ ऐसे आप इसे ओपन कर सकते हैं। ऑल्सो दोस्तों इस मॉडल में आपको रूफ रेल्स भी मिल जाती है। आप देख सकते हैं काफ़ी बड़े साइज़ की यहाँ पे दी गई है रूफ रेल्स। और ये है vxi model की रियर लुक।
So Wagon R का जो kerb weight है वो है 870 किलो यानी कि 870 केजी। एंड इस गाड़ी की इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग होती है मारुति के गुड़गांवा फैसिलिटी प्लांट पर, जो कि हरियाणा में है। और ये है vxi model, साथ में मारुति सुजुकी का लोगो, और यहाँ पे रियर में क्रोम गार्निश मिलती है, उसके ऊपर दी गई है Wagonr की बैजिंग जो कि बहुत ही प्रीमियम लुक दे रही है। और ये वाइपर एंड डिफॉगर भी अवेलेबल है इस मॉडल में। इसी के साथ गाड़ी की ground clearance है 165 mm, टर्निंग रेडियस मिलता है 4.6 मीटर्स का। एंड अब दोस्तों बात करेंगे Wagonr के बूट स्पेस की। सो ड्राइवर साइड सीट के ठीक पास आपको मिल जाता है यहाँ पे बूट लिड, तो इसे पुल कर लेंगे। तो यहाँ पे टेल गेट अनलॉक हो गया है। तो हमें यहाँ पे मिलती है टोटल 180 लीटर्स यानी कि 180 लीटर की बूट स्पेस, और काफ़ी वेल शेप यहाँ पे बूट दिया गया है। एंड इसको अगर हम पुल करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है spare wheel with tool kit, and spare wheel हमें फुल साइज का दिया गया यानी 14 इंचेस का। इसी के साथ यहाँ पे आपको मिल जाती है rear parcel tray for extra storage. And आप देख सकते हैं बहुत ही बिग साइज की विंडोज अवेलेबल है। सो जो गाड़ी का स्पेस है और जो सीटों का कंफर्ट है वो Wagonr का सबसे बड़ा यूएसपी है। एंड अब बूट को दोबारा क्लोज कर देते हैं। अगर बात करें कलर ऑप्शन की तो ये गाड़ी अवेलेबल है 6 कलर ऑप्शंस के साथ, जो है silky silver, glisten grey, superior white, breeze blue, Bakers chocolate and passion red colour. And दोस्तों Wagonr में आपको मिलता है सिंगल इंजन ऑप्शन जो है all aluminium, light weight, K ten B petrol engine, 1 litre 3 cylinder ये इंजन है जिसकी पावर है 67 बी एच पी, टॉर्क मिलेगा 90 एन एम का। ये अवेलेबल है 5 speed manual and automatic gear box के साथ, जिसकी माइलेज है 20.51 के एम पी एल। एंड अगर आप CNG लेते हैं तो वहाँ पे आपको माइलेज मिलेगी 26.6 किलोमीटर पर के जी की। Plus fuel tank capacity available है 35 लीटर्स। सो गाइस फाइनली बात करते हैं Wagonr के Saftey Features के बारे में। तो ये हैं standard safety feature, headlight beam adjustment, child lock, energy absorbing body structure हमें मिलता है साइड इंपैक्ट बीम्स के साथ, driver seat belt warning lamp, anti theft system, collapsible steering column. और अगर आप ऑप्शन लेते हैं यानी कि L X I optional, V X I optional या फिर V X I plus optional, तो उसमें आपको डुअल फ्रंट एयरबैग और ए बी एस ऐड हो जाता है। साथ में अगर आप vxi model की बात करेंगे तो वहाँ पे जो आपको Saftey Features मिलते हैं वो है rear wiper, rear defogger, front fog lamps और सिक्योरिटी अलार्म सिस्टम। तो फाइनली चलते हैं Wagonr के vxi model के इंटीरियर्स में, फिर बात करेंगे On Road Price के बारे में। तो हमें यहाँ पे रिमोट कीलेस एंट्री भी मिलेगी और सेंट्रल लॉकिंग भी अवेलेबल है। कुछ ऐसी आपको रिमोट की मिल जाती है दो बटन्स के साथ, लॉक एंड अनलॉक।
सो लॉक करेंगे तो सिंगल बीप एंड अनलॉक करते हैं तो डबल बीप साउंड हमें यहाँ पे मिल जाती है। एंड अब बात करते हैं फीचर्स की, तो सबसे पहले गाड़ी को ऑन कर लेते हैं। एंड ड्राइवर के लिए यहाँ पे कुछ स्टोरेज एरिया भी अवेलेबल है, काफ़ी अच्छी अमाउंट में स्टोरेज एरिया दिया गया है। और यहाँ पे कुछ आपको कंट्रोल्स मिल जाते हैं, ये है अलार्म सिस्टम, साथ में ये है फॉग लैम्प कंट्रोल्स और ये है हेडलाइट बीम एडजस्टमेंट। एंड इसको हम पुश करके ओपन करेंगे तो ये है कप होल्डर और ग्लास होल्डर। इसी के साथ ये है दोस्तों फ्रंट डैशबोर्ड के लुक, डुअल टोन कलर में बहुत ही बढ़िया डैशबोर्ड बनाया गया है। फ्रंट एंड रियर सीट्स की हेडरेस्ट मिलती है एडजस्टेबल, साथ में कुछ ऐसी आपको मिलती है फैब्रिक अपॉल्स्ट्री बेज कलर में एंड बहुत ही बढ़िया पैटर्न भी दिया गया है अंदर। और यहाँ पे सेम अपॉल्स्ट्री के यहाँ पे आपको मिल जाते हैं फैब्रिक ट्रिम्स डोर पे, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्लश लुक देते हैं ओवरऑल कैबिन को। साथ में यहाँ पे बहुत ही प्रीमियम दिए गए हैं piano black inserts, all four power windows available है ड्राइवर साइड ऑटो डाउन के साथ, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVM मिलेगा, फोल्डेबल नहीं मिलेगा। इसी के साथ ये है स्पीकर्स और बिग साइज की मैप पॉकेट। काफ़ी वाइड ओपनिंग दी गई है डोर्स की, जिससे कि एंट्री एंड एग्जिट काफ़ी ईजी रहती है। और साथ में यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक के नीचे कुछ स्टोरेज एरिया मिल जाएगा, उसके आगे दिए गए हैं कॉइन होल्डर्स और ये है पियानो ब्लैक फिनिश और सिल्वर इंसर्ट्स के साथ five speed manual gear box. और इसके आगे आपको मिलता है कुछ स्टोरेज एरिया। साथ में दोस्तों Wagonr में जो हमें सीट्स का कंफर्ट मिलता है वो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है, या फिर जिसे हम कह सकते हैं बहुत ही ज़्यादा कमेंडेबल है। अंडर थाई सपोर्ट बहुत ही बढ़िया है, बैक सपोर्ट भी एक्सेलेंट दिया गया है। Also guys passenger side seat के ठीक नीचे आपको यहाँ पे कुछ ऐसी ट्रे भी मिलती है फॉर स्टोरेज। एंड यहाँ पे दिया गया है मैनुअल एसी हीटर के साथ और कुछ ऐसी आपको मिलती है कैबिन एल्यूमिनेशन, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये है vxi model का music system, LCD screen मिलता है, साथ में डिजिटल क्लॉक का डिस्प्ले मिलेगा। ये सिस्टम सपोर्ट करता है USB, aux, CD and radio को। फोर स्पीकर्स भी अवेलेबल हैं ऑल फोर डोर्स पर। एंड ये है स्टीयरिंग व्हील के लुक, यहाँ पे भी आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाती है। साथ में यहाँ पे लिवर दिया गया एडजस्टमेंट के लिए। तो दोस्तों ये है tilt adjustable steering wheel column. So दोस्तों कुछ ऐसा आपको मिलता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, आरपीएम मीटर भी अवेलेबल है। ब्लू कलर यहाँ पे आपको थीम मिलेगी, एमआईडी दी गई है, शो करती है dual trip meter, total kilometres driven, average fuel consumption, distance to empty, साथ में डिजिटल फ्यूल मीटर भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। सो मोस्ट रिक्वायर्ड सारी इंफॉर्मेशन ये एमआईडी स्क्रीन आपको शो कर देगा। इसी के साथ ये है ग्लव बॉक्स, तो यहाँ पे दो ग्लव बॉक्स दिए गए हैं। ये है लोअर ग्लव बॉक्स काफ़ी डीप स्टोरेज के साथ, और ये है अपर ग्लव बॉक्स। एंड आप देख सकते हैं प्रैक्टिकलिटी के मामले में Wagonr बहुत ही बढ़िया स्कोर करती है।
और यहाँ पे फ्रंट में आपको सेंटर में मिल जाएगा बहुत ही bright cabin lamp theatre dimming function के साथ। तो जैसे ही हम कोई भी डोर को ओपन करेंगे तो जो लाइट है वो ऑन हो जाएगी और जैसे ही हम डोर को करते हैं क्लोज तो कुछ ऐसा आपको थिएटर डिमिंग फ़ंक्शन मिलेगा और लाइट हो जाएगी off. Passenger side sunshade vanity mirror के साथ अवेलेबल है और ड्राइवर साइड सनशेड पे आपको मिलता है टिकट होल्डर। सो दोस्तों ये था फ्रंट सीट्स का एक्सपीरियंस। अब चलते हैं रियर सीट्स पर और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या फीचर्स ऑफर करे जा रहे हैं। एंड दोस्तों ये है vxi model के रियर डोर की लुक। ह्यूज साइज की विंडोज अवेलेबल हैं। इसी के साथ ये है स्पीकर्स। पियानो ब्लैक फिनिश आपको दोस्तों यहाँ पर भी मिल जाएगी। पावर विंडो कंट्रोल्स और ये है फैब्रिक इंसर्ट्स। एंड ये है रियर सीट्स की लुक एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ। साथ में sixty to forty split seat का फंक्शन भी मिलता है, तो आप सीट डाउन कर सकते हैं इनकेस अगर आपको स्टोरेज एरिया ज़्यादा चाहिए तो। और इसी के साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं सीट्स बिल्कुल नी तक आती हैं। मेरी हाइट है पाँच ग्यारह यानी ऑलमोस्ट छः फीट और आप देख सकते हैं बहुत ही कमाल का स्पेस अवेलेबल है। एंड ये है मैगजीन एंड न्यूज़पेपर पॉकेट और ये है vxi model के फ्रंट डैशबोर्ड के लुक फ्रॉम द रियर. अगर बात करें इस मॉडल के On Road Price की तो वो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। और यहाँ पे ग्रैब हैंडल अवेलेबल है। So without any single doubt WagonR बहुत ही बढ़िया स्पेस एंड कंफर्ट ऑफर करती है। तो ये था vxi model का complete detail review with on road price. आपको किसी और मॉडल का रिव्यू चाहिए एंड किसी और गाड़ी का रिव्यू चाहिए तो आप मेरे को बताएं कमेंट सेक्शन में। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। Thank you.